आज मैं आप सभी के साथ बहुत ही स्वादिष्ट करने जा रही हूँ, जो टेस्टी भी है और हेल्दी भी है। तो आज की इस रेसिपी को हम बहुत ही हेल्दी तरीके से बनाने वाले हैं। तो रोज़ रोज़ नाश्ते में रोटी या पराठे खा खा कर बोर हो गए तो एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। बड़े हो या बच्चे, सभी को ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है और बहुत ही झटपट से बन भी जाती है। जब भी आपके पास बहुत कम समय हो तो आप मात्र पाँच से दस मिनट में इस रेसिपी को बना करके एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। तो वीडियो बहुत ही छोटी सी है, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और यदि रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए झट से मैं इसे बनाना स्टार्ट करती हूँ। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कुछ अपने पसंद की वेजेस ली है। तो मैंने यहाँ पे एक गाजर लिए हैं, बीटरूट ली है, एक बड़ी साइज़ की प्याज लिए हैं, हरी मिर्च और साथ में हरी फ्रेश मटर मैंने ली है। तो सारी चीज़ों को मैंने एकदम पतले पतले स्लाइसेस में कट कर लिया है। आप यहाँ पे अपने चॉइस की कोई भी सब्जियाँ ले सकते हैं। साथ ही में मैं यहाँ पे ले रही हूँ कच्ची मूँगफली। तो यहाँ पे मैंने पच पच्चीस ग्राम के लगभग मूँगफली ली है। साथ ही में मैं यहाँ पे ले रही हूँ दो उबले हुए आलू। तो आलू आप यहाँ पे कच्ची भी ले सकते हैं और उबले हुए आलू भी ले सकते हैं, बट इस तरीके से जो बनती है बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ चूड़ा। तो हमारे यहाँ इसे चूड़ा बोला जाता है, बहुत से लोग इसे पोहा बोलते हैं। तो आज की ये जो रेसिपी है मैं पोहा ही बना रही हूँ, बट बहुत ही हेल्दी तरीके से बना रही हूँ। तो चलिए इसे मैं बनाना स्टार्ट करती हूँ। तो यहाँ पोहा बनाने के लिए सबसे पहले मैंने गैस पे कढ़ाई रखी है और इसमें मैं डाल रही हूँ तीन चम्मच कुकिंग ऑयल। तो यहाँ पे मैंने बड़ी चम्मच का यूज़ किया है और तीन चम्मच के लगभग मैंने यहाँ पे कुकिंग ऑयल लिया है। साथ ही इसमें थोड़ी सी मैंने हल्दी ऐड करी है और एक चम्मच मैंने यहाँ पे पीली वाली राई ऐड करी है और साथ में फ्रेश कढ़ी पत्ता मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। तो इसे थोड़ा सा चटकने देते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे जो मूंगफली ली थी ना, तो ये हमारी कच्ची मूंगफली है, तो इसे मैं सबसे पहले ऑयल में डालूँगी और इसे अच्छे से रोस्ट करेंगे। तो फ्लेम को मीडियम रखते हुए इसे एक से डेढ़ मिनट तक हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे, ताकि यहाँ पे जो मूंगफली का जो कच्चापन है ना वो अच्छे से निकल जाए और जब आप पोहे को खाएँगे ना तो ये मूंगफली खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। जब तक इधर मैंने पोहे को अच्छे से दो तीन पानी से धो करके रख लिया है। अब यहाँ पे सबसे पहले मैं ऐड कर रही हूँ गाजर और बीटरूट को मैं यहाँ पे ऐड कर दूँगी, क्योंकि यहाँ पे सारी जो वेजेस है कच्ची मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। तो इसे हमें अच्छे से ऑयल में पकाना होगा ताकि ये भूनते ही अच्छे से यहाँ पे कुक भी हो जाए। तो यहाँ पे मैंने बीटरूट और गाजर डालकर इसे अच्छे से भून रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए एक से दो मिनट में ही यहाँ पे गाजर और बीटरूट जो है फिफ्टी परसेंट तक कुक हो चुके हैं। तो अब मैं यहाँ पे बाकी बची हुई सारी वेजेस को इसमें ऐड कर दे रही हूँ, यानी कि हरी मटर, प्याज, हरी मिर्च और भी आप यहाँ पे चाहें तो कैप्सिकम वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं ये इसी वेजेस के साथ इसे बना रही हूँ। अब साथ ही में मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो नमक यहाँ पे मैंने एक चम्मच की जितना ऐड किया है, आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब नमक डालने के बाद क्या होगी कि सारी सब्जियाँ जो है ना एकदम अच्छे से कुक हो जाएगी, यानी कि अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी और भुन भी जाएगी।
तो नमक डालकर हमें इसे एकदम अच्छे से भून लेना है। जब तक यहाँ पे जो गाजर है, बीटरूट है, सारी चीज़ें अच्छे से कुक ना हो जाए तब तक हमें इसे भूनना है। अब मैं यहाँ पे आधा चम्मच भर हल्दी का पाउडर ऐड कर रही हूँ और इसे अच्छे से सब्जियों के साथ मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन से चार मिनट हुए हैं और यहाँ पे हमारी सारी सब्जियाँ जो है ना एकदम अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। मटर वगैरह सारी चीज़ें अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है, आप देख रहे हैं ना, गाजर भी अच्छे से कुक हो चुकी है। तो अब इसी स्टेज पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो मैंने उबले हुए आलू को रखा था ना, तो हमें इसे कट नहीं करना है, बस इसी तरीके से हाथों से इसके बड़े-बड़े टुकड़े तोड़ करके डाल देंगे। तो इस तरीके से ऐड करने से ये जो पोहे हैं ना बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं खाने में, और इसकी आलू की जो बड़े-बड़े पीसेस हैं वो, वो भी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो इस तरीके से मैं इसे हाथों से ही बड़े-बड़े टुकड़ों में तोड़ करके ऐड कर रही हूँ। यदि आप यहाँ पे कच्चे आलू का यूज़ करें तो गाजर के साथ ही उसे भी डाल करके भून लीजिएगा। तो मैंने यहाँ पे उबले हुए आलू लिए थे, इसलिए मैंने सारी सब्जियों को कुक होने के बाद ही इसमें आलू ऐड करी है। अब आलू के साथ भी इसे एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे ताकि आलू भी यहाँ पे अच्छे से भून जाए और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। इधर मैंने पोहे को अच्छे से धो लिया था, तीन से चार बार मैंने इसे अच्छे से धो करके इसका सारा पानी अच्छे से निचोड़ लिया है। अब यहाँ पे पोहे को धीरे-धीरे करके इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से इसे चला करके मिक्स कर लेंगे। तो इस नाश्ते में बहुत ज़्यादा मसाले का यूज़ नहीं किया जाता, सिर्फ नमक और हल्दी ही लगती है और बाकी आप अपने चॉइस की बहुत सारी वेजेस इसमें ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी पोहे बना करके एंजॉय कर सकते हैं। खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। अब ऊपर से मैं डाल रही हूँ बारीक कटा हरा धनिया, इससे फ्लेवर और भी ज़्यादा दो गुना तक बढ़ जाता है। तो ये लीजिए, तैयार है हमारी टेस्टी और हेल्दी पोहा, जिसे आप सुबह के नाश्ते में, शाम के नाश्ते में या बच्चों के लंच बॉक्स में भी आप इसे बना करके दे सकते हैं। हमारे बच्चे अक्सर लंच बॉक्स में इस पोहे को ले जाते हैं क्योंकि ये रेसिपी उन लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है और रोटी पराठे तो बच्चे एकदम खाना ही नहीं चाहते हैं। तो इस तरीके से यदि आप बना करके देंगे तो बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी और बड़े को भी ये बहुत ही अच्छी लगती है। यदि शाम को भी छोटी-मोटी भूख हो तो आप इसे बना करके एंजॉय कर सकते हैं। तो समोसा और कचौड़ी से बहुत ही बढ़िया होती है ये पोहे, जो कि टेस्टी के साथ साथ बहुत हेल्दी भी होती है। तो चलिए अब मैं इसे सर्व कर लेती हूँ। ये बहुत ही स्वादिष्ट बन करके तैयार होती है। इस तरीके से आप भी एक बार बना करके ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आज की ये रेसिपी यदि आप लोगों को अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। और हाँ, लंच बॉक्स स्पेशल मैंने बहुत सारी रेसिपीज़ ऑलरेडी अपने चैनल पर डाल रखी है, तो प्लीज़ हमारे चैनल को विजिट करें और वहाँ से आप बहुत सारी रेसिपीज़ लंच बॉक्स के लिए देख सकते हैं, जो कि बच्चों से लेकर बड़ों तक को बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। तो फ्रेंड्स, मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई रेसिपीज़ के साथ। Thank you for watching.